Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hero की ऑल न्यू स्प्लेंडर प्लस के फ्रेंड्स बिल्कुल ही न्यू 2022 मॉडल के फ्रेंड्स एक्सटेक वेरिएंट के बारे में। तो आप लोग काफ़ी ज़्यादा डिमांड कर रहे थे स्प्लेंडर प्लस के एक्सटेक वेरिएंट को लेकर। तो फाइनली फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपकी सभी डाउट्स को हम क्लियर करने वाले हैं। अगर आप भी फ्रेंड्स न्यू बाइक परचेस करने का प्लान बना रहे थे कम बजट में एक अच्छे फीचर्स के साथ, तो आप आज के इस वीडियो को देख ले, आपकी सभी डाउट्स क्लियर होने वाली है। ये जो फ्रेंड्स अभी बैकग्राउंड में आप इमेजेस देख रहे हैं, ये है friends all new Splendor plus के एक्सटेक वेरिएंट की। तो चलिए बताते हैं कंपनी ने क्या कुछ चेंजेस किया है और फ्रेंड्स यहाँ पे कितने कलर ऑप्शंस वगैरह आपको मिलने वाले हैं, सभी आपको हम बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देख ले, आपकी सभी डाउट्स क्लियर हो जाएगी। और आज के इस वीडियो का जो लाइक एम का टारगेट है वो रखते हैं ओनली 2000 लाइक्स का, तो जल्दी से कंप्लीट करा दें फ्रेंड्स, प्यार दिखाएं, सपोर्ट करें। और फ्रेंड्स जैसे ही आप लोग 5 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कराएंगे उसके बाद बिग गिव अवेज आने वाला है चैनल पे, जिसमें कि फ्रेंड्स राइडिंग जैकेट, हेलमेट और राइडिंग शूज़ वगैरह आपको मिलेगा। तो अभी से ही सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड्स, और गिव अवे का जो वीडियो है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस एक्सटेक वेरिएंट के बारे में कि कंपनी ने क्या कुछ यहाँ पे चेंजेस किया है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपको पता होगा अभी splendor में आपको काफ़ी सारे मॉडल्स मिल जाते हैं, बट फ्रेंड्स इसका एक बिल्कुल ही न्यू मॉडल अभी इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ है जो कि है एक्सटेक, जिसमें कि कंपनी आपको फ्रेंड्स कनेक्टिविटी फीचर्स वगैरह प्रोवाइड कर रही है, जिसका कि आप लोग डिमांड कर रहे थे। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल वगैरह मिल जाता है, जैसे कि अभी आपको ग्लैमर एक्सटेक में मिल रहा है उसी तरह से, जिसमें कि फ्रेंड्स आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, नेविगेशन वगैरह का फीचर्स सब देखने को मिलेगा, जो कि देखा जाए फ्रेंड्स तो अभी काफ़ी ज़रूरी भी था। अभी के टाइम के हिसाब से कंपनी ने splendor को अपडेट कर दिया है। काफ़ी टाइम से अगर आप देखते हैं फ्रेंड्स तो बस यहाँ पे कलर और ग्राफिक्स में ही चेंजेस जो है वो हो रहा था, यहाँ पे मेजर में आपको चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा था। बट इस बार जो मॉडल कंपनी ने लॉन्च किया है इसमें काफ़ी कुछ चेंज कर दिया है। फ्रंट में फ्रेंड्स आपको डी आर एल्स मिलेगा इसमें एल ई डी में, जो कि एक अच्छा लुक प्रोवाइड कर रहा है बाइक को, और बिल्कुल ही न्यू कलर और ग्राफिक्स के साथ ये बाइक आपको देखने को मिलेगी। इसमें कलर ऑप्शन की बात करते हैं तो चार कलर ऑप्शंस आपको दिख जाएगा, जैसे कि फ्रेंड्स आप बैकग्राउंड में इमेजेस में देख पा रहे होंगे। इसमें फ्रेंड्स आपको एक मिलेगा वाइट कलर, जिसमें कि वाइट में बॉडी मिलेगा। बाकी तीनों कलर ऑप्शन जो है वो फ्रेंड्स ब्लैक बॉडी के साथ आएगा। इसमें आपको ग्राफिक्स मिल जाएगा ब्लू में और ग्रे में और ब्लैक में। तो ये फ्रेंड्स तीन कलर ऑप्शंस और एक टोटल चार कलर ऑप्शंस आपको मिलने वाला है इस बाइक में। और अगर इंजन वगैरह की बात करते हैं तो सेम इंजन रहेगा, 97.2 सीसी का air cooled fuel injected BS6 compliant engine, जो कि पावर प्रोड्यूस करेगा 7.91 bhp का, टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 8.5 Nm का, और 4 स्पीड गियर बॉक्स सेटअप के साथ ये बाइक आएगी। अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स इसके ब्रेकिंग को लेकर, तो इसका ब्रेकिंग जो है वो आपको सेम मिलेगा दोनों ड्रम ब्रेक्स के साथ, जिसमें कि फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक, रेयर में भी आपको 130 mm का ही ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। मतलब ब्रेकिंग में कुछ भी यहाँ पे चेंजेस आपको नहीं मिलेगा। और बाकी यहाँ पे टायर्स जो है वो आपको फ्रंट में एटी बाई हंड्रेड का एटीन इंच का, रेयर में एटी बाई हंड्रेड का एटीन इंच का ही देखने को मिलेगा। अगर हम बात करते हैं इसके सस्पेंशंस के बारे में तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक्स, रेयर में आपको 5 स्टेप एडजस्टेबल आपको सस्पेंशंस देखने को मिलेगा, शॉक एब्जॉर्बर्स। और इसका जो सीट हाइट है वो रहने वाला है फ्रेंड्स 785 mm के अप्रॉक्स में, और ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm के अप्रॉक्स में रहेगा। तो फ्रेंड्स अगर आपकी हाइट 5 फीट यहाँ पे 1 इंच से लेकर 5 फीट 6 इंच के अप्रॉक्स में है तो आप इजीली इस बाइक को मैनेज कर पाएंगे। बाकी आप जानते ही हैं splendor जो है वो काफ़ी एक यहाँ पे पॉपुलर प्रोडक्ट है, hero की तरफ से काफ़ी अच्छा सेल होता है और लोग इसे परचेस करना भी काफ़ी पसंद करते हैं। तो कंपनी ने फ्रेंड्स एक काफ़ी अच्छा यहाँ पे डिसीजन लिया है इसे अपडेट करने को लेकर।
तो फ्रेंड्स अगर बात करते हैं ये कब तक अवेलेबल होगा, तो फ्रेंड्स बाइक जो है वो शोरूम्स पर आनी अभी स्टार्ट हुई है, अभी जस्ट ही ये बाइक लॉन्च हुई है। तो आपको फ्रेंड्स ये आप मानकर चल सकते हैं कि विद इन मतलब वन टू टू मंथ्स के अप्रॉक्स में ये बाइक सभी शोरूम्स पे आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो आप चाहें तो फ्रेंड्स अपने नियरेस्ट डीलरशिप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस बाइक के लिए। अभी फ्रेंड्स काफ़ी जगह पे इसका अपडेट्स नहीं आया है, तो जैसे ही फ्रेंड्स बाइक अपडेट्स आ जाएगा और फ्रेंड्स जैसे ही हमारे नियरेस्ट शोरूम पर अवेलेबल होगा, सबसे पहले आपको review हमारे चैनल पे देखने को मिलेगा। तो उसके लिए चैनल को अभी से ही सब्सक्राइब कर लें। बाकी फ्रेंड्स बस ये एक छोटा सा अपडेट वीडियो रहने वाला है उनके लिए जो कि न्यू splendor परचेस करने का सोच रहे थे। तो मैं होप करता हूँ आपकी हेल्प हो पाई हो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए I am Satyam Gupta signing off. Thank you friends.